नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि अब भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से 12 राशियों में से इन छह राशि वालों को 8 मई शनि जयंती के दिन मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। ये राशि वाले होंगे धन से मालामाल, ये राशि वाले होंगे करोड़पति। आपको बता दें, भगवान शनिदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं, जिससे अब इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट स्वयं भगवान शनिदेव दूर करने वाले हैं। और अब इन राशि वालों के जीवन में आने वाली है भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी हैं जिनको भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से 8 मई शनि जयंती के दिन बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, साथ ही धन की प्राप्ति होने वाली है। ये राशि वाले अब मालामाल होने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं कुछ राशियों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें। कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव अवश्य लिखें, जिससे भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बता दें, सनातन धर्म में शनिदेव की पूजा का विशेष महत्व है। ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को न्याय का देवता कहा जाता है। शनिदेव कर्म के आधार पर फल देते हैं। शनिवार और शनि जयंती भगवान शनि की पूजा के लिए समर्पित माना जाता है। इस बार शनि जयंती वैशाख माह में बुधवार 8 मई 2024 को मनाई जाने वाली है। शनि जयंती साल में दो बार मनाई जाती है। इस दिन पूरे श्रद्धा भाव से शनिदेव की पूजा करने से हर तरह के कष्टों से मुक्ति मिलती है। हिंदू पंचांग के अनुसार शनि जयंती साल में दो बार मनाई जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख अमावस्या तिथि की शुरुआत 7 मई को सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर होगी और उसका समापन 8 मई को सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट पर होगी। ऐसे में उदय तिथि के अनुसार शनि जयंती 8 मई को मनाई जाएगी। इस दौरान पवित्र नदी में स्नान, ध्यान, पूजा और तप का विशेष महत्व है। शनिदेव की पूजा के दौरान करने से शनि की महादशा से छुटकारा मिलता है और जीवन में सुख, शांति और समृद्धि की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आपको हम बता दें कि इस दिन यानी शनि जयंती के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान के बाद साफ वस्त्र धारण करें, चौकी पर साफ काले रंग का कपड़ा बिछाकर शनिदेव की प्रतिमा विराजमान करें।
शनिदेव की प्रतिमा का पंचामृत से अभिषेक करें। गंध पुष्प धूप दीप अर्पित करके सरसों के तेल का दीपक जलाकर आरती करें। शनि मंत्र व शनि चालीसा का जाप करें। आखिर में मिठाई या इमरती का भोग लगाएँ। शनि जयंती के अवसर भगवान हनुमान जी की भी पूजा अर्चना करें। इसके साथ ही इस दिन भूलकर भी शनि जयंती के दिन किसी का अपमान नहीं करना चाहिए और किसी को दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। कर्मचारियों के साथ बुरा व्यवहार भी नहीं करना चाहिए। मांस या शराब का सेवन करने से बचना चाहिए। अभद्र भाषा के प्रयोग से बचना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव सर्वोच्च न्यायाधीश हैं और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं। शनिदेव सूर्य पुत्र हैं और कर्म फल के दाता माने जाते हैं। आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान शनिदेव ही हैं। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बात तो ये है कि शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाकर रखते हैं और ये सभी प्राणी के साथ उचित न्याय करते हैं। शनिदेव की कृपा जिस इंसान पर हो जाती है, उस पर कोई भी परेशानी नहीं आती। तो लोग गलत काम करते हैं, जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, भगवान शनिदेव उन्हीं को दंड देते हैं। आपको बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा बारह राशियों में से कुछ राशि वालों पर होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों पर भगवान शनिदेव बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं। अब इन राशि वालों के जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव अब इन राशि वालों पर अपना अत्यधिक कृपा बरसाने वाले हैं। दोस्तों, इस प्रभाव में इन राशि वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियाँ ही खुशियाँ। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेष कृपा इन राशि वालों पर होने वाली है। भगवान शनिदेव की कृपा से इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। इन राशि वालों को भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान शनिदेव की कृपा होने वाली है, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है, वो है मकर राशि। दोस्तों, मकर राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिससे इन्हें धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। आपको बता दें, इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं, उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है।
साथ ही साथ उस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग व्यापारी हैं, उनको व्यापार में ज़्यादा मुनाफा होने की संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कार्य में सफलतापूर्वक पूरा करेंगे। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा मकर राशि वालों आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपके जीवन के सभी दुख, दर्द, कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे मकर राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। अगली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है। भगवान शनिदेव आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मेष राशि वालों, जिसकी वजह से ही समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें, जो भी आपके रुके हुए कार्य थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें कि जो भी आप कार्य शुरू करना चाहते हैं उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से मेष राशि वालों आपके साधनों में वृद्धि होगी। हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। मेष राशि वालों, आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति के आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा मेष राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। समय अब आपकी पूर्णता पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है वृषभ राशि। बता दें कि अब भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का फल अब आपको प्राप्त होगा। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक बनेंगे। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। इन राशि वाले लोगों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। भगवान शनिदेव जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित जो भी परेशानी है वे सभी परेशानियां दूर होंगी और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेष कृपा वृषभ राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आप अपनी सफलताओं के अब झंडे गाड़ देंगे, जिसे दुनिया आपका जलवा देखेगी। कहना गलत नहीं होगा, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है।
दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें, भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। कन्या राशि वालों, आपको बता दें, केवल आपको धन लाभ होगा, वृद्धि भी होगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के पूरे योग हैं। साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका वो सपना पूरे होने के योग बन रहे हैं। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा कन्या राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। धन लाभ प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको मिलने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति होगी और साथ ही साथ उनके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे हो जाएंगे। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान शनिदेव की आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनी हुई है। आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होंगी और भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब आपके आपको अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और सफलता की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कन्या राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है सिंह राशि। दोस्तों, सिंह राशि वालों को बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको ना केवल मान सम्मान मिलेगा बल्कि समाज द्वारा आपकी काफ़ी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। दोस्तों, भगवान शनिदेव की कृपा आपके ऊपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफ़ी धन लाभ भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी। सिंह राशि वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। भगवान शनिदेव की कृपा आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग बन रहे हैं। सिंह राशि वालों, आपको बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होगी। दोस्तों, आपको बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से सिंह राशि वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। कहना गलत नहीं होगा, सिंह राशि वालों अब समय आपके लिए पूर्णतः पक्ष में है।
भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है धनु राशि। धनु राशि वालों को बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है। आपको बता दें, जो आपने मेहनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपको बता दें, आपके रुके हुए कार्य भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब समय पर पूरे होंगे। आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। आपको बता दें, आप लोगों के ऊपर भगवान शनिदेव की असीम कृपा बनी हुई है और भगवान शनिदेव की कृपा से आपको धन संबंधित सभी परेशानियां, मुश्किलें सब दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। धन में खूब वृद्धि होगी और अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग बन रहे हैं। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से धनु राशि वालों आपके जीवन में समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाला है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से ही आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है। दोस्तों, भगवान शनिदेव आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें, कुंभ राशि वालों, अपनी जो भी आपने मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ जो भी आपके रुके हुए कार्य हैं वे कार्य सफलतापूर्वक पूर्ण होंगे और साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ मिलेगा। उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुना तरक्की करेगा। उनका हर तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। कुंभ राशि वालों, अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुशियां आने वाली है। भगवान शनिदेव आपके ऊपर बहुत बेहद प्रसन्न है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन, वेतन वृद्धि के योग हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी भी मिलेगी। साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपका जल्दी वापस मिलेगा। साथ ही साथ आपके व्यापार में जो भी रुकावटें आ रही हैं वे रुकावटें खत्म होंगी और आपके जीवन में अब खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। कुंभ राशि वालों, आप अपने जीवन में एक नई खुशी का एहसास करेंगे। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपके ऊपर कुंभ राशि वालों बन रही है। समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। अगली राशि आती है मिथुन राशि। दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें, भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है। आपको आने वाले समय में अब आय और नौकरी में पदोन्नति मिलेगी, व्यापार में अचानक लाभ मिलेगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांति व आनंद का वातावरण रहेगा। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। भगवान शनिदेव की कृपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे। व्यवसाय में अचानक लाभ होगा और आकस्मिक धन लाभ प्राप्ति के भी आपके अनेकों योग बन रहे हैं। भगवान शनिदेव की कृपा से मिथुन राशि वालों, अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में होंगी खुशियां ही खुशियां। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अवश्य ही सफल होने वाली है। संतान प्राप्ति का भी सुख मिथुन राशि वालों आपको मिलने वाला है, जिससे घर परिवार में होंगी खुशियां ही खुशियां। कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशि वालों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है। समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें। तो ये थी वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जिनको भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है, आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय शनिदेव।